हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 15 नवंबर 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सीबीआई और ईडी के जो चीफ होंगे उनका अब टर्म जो है पाँच साल तक हो सकता है। इसको लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑर्डिनेंस लेकर आई है और ये ऑर्डिनेंस की अगर आप टाइमिंग देखेंगे, ठीक विंटर सेशन जो पार्लियामेंट का शुरू होने वाला है उससे पहले ये गवर्नमेंट ने एक तरीके से अध्यादेश जारी कर दिया है। इसके अलावा इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों ये किया जा रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन और एनफोर्समेंट डायरेक्टर, इनका जो कार्यकाल अब होगा दो साल और मैक्सिमम जो है पाँच साल तक हो सकता है, क्योंकि अब इसको एनुअल एक्सटेंशन दिया जा सकता है। इसको लेकर बहुत ज़्यादा डिबेट आपको देखने को मिलेगी इस पूरे टॉपिक को लेकर। तो दो इंपॉर्टेंट एक्ट है जिसमें सीबीआई जो पावर एक तरीके से अपनी एनहेंस करता है पावर जिससे मिलती है Delhi special police establishment act 1946, और सेकंड जो है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट 2003, जिसके जो ईडी के रिस्पेक्ट में, राइट। इन दोनों के अंदर चेंजेस किए जाएंगे इनके टेन्योर को लेकर। और इनके अलावा अगर आप देखेंगे इसमें जो एक्सटेंशन को लेकर जो डिबेट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और अब जो है दो साल तो होगा ही, इसके अलावा उनको मैक्सिमम जो है पाँच साल तक भी एक्सटेंशन दिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट की अगर आप वर्डिक्ट देखेंगे इस पूरे इश्यूज़ को लेकर, सुप्रीम कोर्ट ये बोलती है कि एक तरीके से अनवांटेड एक्सटेंशन नहीं होना चाहिए इस तरह की पोस्ट के लिए सीबीआई और ईडी यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टर। डेफिनेटली जब इस तरह की चीज़ें होंगी तो पॉलिटिकल एक तरीके से क्रिटिसिज्म भी होगा। यहाँ पर ये फोटोग्राफ में आप देखेंगे कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी, खासकर ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इस तरह के एक्सटेंशन को लेकर जो है वो सरकार पर एक अटैक किया है, सरकार को क्रिटिसाइज़ किया है। ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी। इंपॉर्टेंट क्या है, ऑर्डिनेंस लेकर आया गया, दो इंपॉर्टेंट एक्ट है जो हमने डिस्कस किए, और आर्टिकल वन टू थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस पूरे पर्सपेक्टिव में जब प्रेसिडेंट साहब ऑर्डर को सॉरी ऑर्डिनेंस को रिलीज़ करते हैं या अध्यादेश जारी करते हैं। अध्यादेश को या ऑर्डिनेंस को आप एक टेम्प्रेरी प्रोविजन बोल सकते हैं जब पार्लियामेंट का सेशन नहीं चल रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ज़रूर एक बार रिवाइज करिए, पढ़िए। इसके राइट हैंड साइड एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, छोटी छोटी जो न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात की गई है deliveries of S four hundred system, लगातार जिसके बारे में हम कंटिन्यू पढ़ रहे हैं कि एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल सिस्टम है उसकी डिलीवरी शुरू हो चुकी है और ये रशियन ऑफिशियल के द्वारा कंफर्म कर दिया गया। हमने कल भी डिस्कस किया था, उससे पहले भी डिस्कस किया था कि S four hundred missile system काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के पर्सपेक्टिव से, और इसका पहला जो बैच है या एक तरीके से फर्स्ट डिवीजन जो है 2021 में कंप्लीट हो जाएगा। अलग अलग पार्ट्स में जो है ये आएगा और उसके बाद इसको भारत में कनेक्ट किया जाएगा। Five important S four hundred system हम लोग परचेज करेंगे रशिया से और इसकी टोटल अमाउंट होगी five point four three billion dollar, right, इतने की ये डील है। इनके अलावा ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी क्योंकि अगले महीने यानी दिसंबर के अंदर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की एक इंपॉर्टेंट विजिट होगी इंडिया के अंदर और S four hundred air defence system Bharat के लिए उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक और जो पॉसिबिलिटी, क्या काटसा एक्ट यानी countering America's adversary through sanction act, इसके तहत अमेरिका भारत पर सैंक्शन लगा सकता है या पॉसिबिलिटी है, उसको लेकर भी डिस्कशन किया जाएगा। और क्योंकि अगले महीने जो है एक इम्पोर्टेंट समिट भी होने वाली है, two plus two ministerial dialogue जिसको बोलते हैं, जिसमें भारत के फॉरेन मिनिस्टर और DEFENCE मिनिस्टर और दूसरी कंट्री कोई भी हो सकती है, यूएस हो सकती है, रशिया हो सकती है, ऑस्ट्रेलिया हो सकती है, अलग अलग कंट्री हो सकती है। ये कुछ चीज़ जिसको लेकर डेफिनेटली यूएस से भी डिस्कशन किया जाएगा। तो काफ़ी एक डिबेटेबल टॉपिक भी है कि क्या काटसा एक्ट के अंदर भारत को इसमें यूएसए छूट दे सकता है, नहीं दे सकता, वो सारी चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, कल एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया गया इसको लेकर, एस फॉरेनर सिस्टम को लेकर, काटसा एक्ट को लेकर, वो एक एफ ए क्यू एक टॉपिक होता है संडे को, उसके अंदर डिटेल्स इसके अंदर मेंशन किया गया। अगर आप वीडियो देख सकते हैं वीडियो देखिए, नहीं तो आप इसके जस्ट ऊपर पीडीएफ मिलेगी एक और, वो वहाँ पर आप खोलिए, उसको स्टडी करिए। इसके जस्ट नीचे एक इम्पॉर्टेंट और डिस्कशन किया गया है, coal phase down is a right word यहाँ पर मेंशन किया गया मिनिस्ट्री, मिनिस्टर की तरफ से या हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा, राइट। ये वर्ड का क्या मतलब होता है, रिसेंटली आपको पता होगा कोप 26 एक एग्रीमेंट हुआ है और कोप 26 में एक डील हुई है जिसमें फेज आउट की जगह फेज डाउन एक वर्ड यूज़ किया गया। फेज डाउन और फेज आउट में क्या डिफरेंस है कोयले के पर्सपेक्टिव में? अगर हम फेज आउट वर्ड यूज़ कर देते तो इसका मतलब होता है कि आपको बिल्कुल रिडिक्ट करना पड़ेगा, ख़त्म करना पड़ेगा, और फेज डाउन का मतलब है कि आप फेजेस के अंदर कम करिए उसको कोयले के यूजेज को लेकर। और यहाँ पर बताया गया कि इंडिया जो है डेफिनेटली इसको लेकर रिस्पॉन्सिबल यूज़ करेगा और इस आने वाले टाइम में, क्योंकि भारत ने कमिटमेंट भी किया है कि 2070 तक हम लोग नेट जीरो एमिशन करेंगे, 2030 तक हमारी आधी जो एनर्जी है वो रिन्यूएबल सोर्सेज के थ्रू जनरेट करी जाएगी। ये सारी चीज़ें हैं। इन सब के बीच में एक इम्पॉर्टेंट रिपोर्ट की बात करें तो उसमें बोला है क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर के अकॉर्डिंग इन्होंने बताया कि जो प्रॉमिस 2030 तक जो नेशन ने करें, देशों ने करे हैं, उसके अकॉर्डिंग भी 21वीं शताब्दी के अंत तक हम लोग 2.4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएंगे। यानी जो दुनिया भर के देश कोशिश कर रहे हैं कि 2 डिग्री सेल्सियस और इवन 1.5 डिग्री सेल्सियस को तक कंट्रोल कर पाए, वो फ़िलहाल के लिए पॉसिबल नज़र नहीं आता। इसके अलावा यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया है कि अभी अगर आप देखेंगे आज के टाइम पे यानी 2021 में जो हमारा एक तरीके से टेम्परेचर में राइज हुआ वो टू पॉइंट sorry one point one one point two degree Celsius तक ऑलरेडी हम लोग इंक्रीज कर चुके हैं। ये यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 2.4 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। अगर ये टारगेट कंप्लीट भी हो जाते, इम्प्लीमेंटेशन भी हो जाते, तो ये कितना सीरियस और बोल सकते हैं कि एक इंटरनेशनल एक टॉपिक है जिसका इम्पैक्ट हर देश पर पड़ेगा। इसके अलावा सेम चीज़ें बताई गई कि United Nation Framework Convention on Climate Change में इसको लेकर डिस्कशन किया गया और ग्रीन हाउस गैसेज के मिटिगेशन को लेकर भी एक तरीके से कोशिश कर रहे सब देश, उन्होंने कमिटमेंट किया, भारत ने भी कमिटमेंट किया। लेकिन भारत एक चीज़ पर काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं कि नाराज़ मान लीजिए, जो सबसे ज़्यादा टॉपिक रेज किया भारत ने वो है क्लाइमेट फाइनेंस। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्लाइमेट फाइनेंस नहीं होगा, अगर डेवलप्ड कंट्री जो है वो पैसा नहीं देंगे डेवलपिंग कंट्री को, तो कहाँ से मिटिगेशन होगा, कहाँ से टेक्नोलॉजी आएगी, कहाँ से वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट और इनका कमिटमेंट भी, इनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है क्योंकि 2009 2015 इन्होंने कमिटमेंट किया लेकिन अभी तक भी डिलीवर नहीं किया। इसके अलावा भारत ये बोलता है कि भारत को राइट होना चाहिए कि फेयर शेयर यूज़ करे वो ग्लोबल कार्बन बजट का, यानी जितना कार्बन बजट उसमें भारत का एक रिस्पॉन्सिबल हिस्सा होना चाहिए, उसकी एक जिसको कई बार क्लाइमेट जस्टिस जस्टिस भी बोलते हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ठीक, आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है, मैंने कल डिस्कशन किया था सूडान की ज्योग्राफिकल लोकेशन को, आप लोगों को नीचे कमेंट करना कि सूडान किस कॉन्टिनेंट के अंदर है, सूडान की कैपिटल क्या है और सूडान की नेबरिंग कंट्री कौन-कौन सी है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में ये कंट्री है। इसके जस्ट नीचे, बिल्कुल नीचे अगर आप देखेंगे इस पेपर में या फ्रंट पेज पे, तो यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन शेयर करेगी हमारे मिनिस्टर साहब के द्वारा, Commerce Industry and Textile Minister Piyush Goyal के द्वारा। उन्होंने बोला कि फेस्टिव सीजन्स के अंदर सेल जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट हुई है और उसकी वजह से इकोनॉमी के अंदर भी इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला है। 2021-22 के डेटा को दिया गया कि 2021-22 में 22 में भारत का जो एक्सपोर्ट है वो 550 बिलियन डॉलर तक हो चुका है। इसके अलावा मर्केंटाइज एक्सपोर्ट की अगर हम बात करें तो ये 235 बिलियन डॉलर है और इसके अंदर अगर आप सर्विसेज को भी इंक्लूड करेंगे तो 150 बिलियन डॉलर के आसपास है और उम्मीद है कि 400 बिलियन डॉलर तक इस साल के एंड तक ये इंक्रीज हो जाएगा। इनके अलावा यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्होंने डेटा दिया कि इकोनॉमी जो रिकवर कर रही है अलग अलग इंडिकेटर्स में, जैसे परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स हो या जीएसटी कलेक्शन का डेटा, ये शो करता है कि भारत के अंदर तेज़ी से इंप्रूवमेंट हो रहा है और इकोनॉमी रिकवर कर रही है, राइट। इस तरह के डेटा, जब मैं ऑथेंटिक डेटा के बारे में बात करता हूँ तो आप एनुअल जीएसटी कलेक्शन के बारे में लिख सकते हैं। अगर कॉमर्स मिनिस्ट्री के द्वारा इस तरह का डेटा यूज़ किया गया 2021-22 में कि 550 बिलियन डॉलर तक एक्सपोर्ट इंक्रीज हुआ, ये डेटा यूज़ करिए ऑथेंटिक मेंस के आंसर राइटिंग में। इसके बाद पेज नंबर फाइव पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि एग्जाम से डायरेक्टली लिंक है, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मेंशन किया गया रोल ऑफ सदर्न स्टेट की इन कंट्रीज डेवलपमेंट, यानी भारत के जो दक्षिणी राज्य है उनका एक इम्पोर्टेंट रोल है साउथ के भारत के डेवलपमेंट में, साउथ के जितने भी स्टेट हैं, राइट, उनके बारे में मेंशन किया गया। इसके अलावा इसमें अगर आप देखेंगे सदर्न जोनल काउंसिल हुई उसके बारे में डिस्कशन किया गया। इनके अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई कि पहला तो डेफिनेटली भारत के अंदर हर पार्ट का हर हर स्टेट का एक इंपॉर्टेंट रोल है, साउथ का इंपॉर्टेंट रोल है। इसमें सदर्न जोनल काउंसिल के बारे में डिस्कशन किया गया। एक वर्ड यूज़ किया जाता है इंटर स्टेट काउंसिल, राइट। और यहाँ पर भी मेंशन किया गया है कि दो तीन चीज़ें सरकार करने की कोशिश कर रही है। पहली बात यहाँ पर यह बोला गया कि जितनी भी लैंग्वेजेज हैं, चाहे वो साउथ की हो या भारत की कोई भी लैंग्वेज, उसको रिस्पेक्ट करिए, आप अपनी लैंग्वेज के अंदर भी बात कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर यह भी बोला गया कि वैक्सीनेशन को पोस्टअप करिए, खासकर सेकेंड डोज ऑफ वैक्सीनेशन। और इसके अलावा इंटर स्टेट डिस्प्यूट जो उनको रिजोल्यूशन करिए। इनके अलावा सरकार प्लानिंग कर रही है कि आईपीसी, सीआरपीसी या एविडेंस एक्ट इनके अंदर जो है इम्प्रूवमेंट किया जाए, अमेंडमेंट किया जाए और इसको लेकर स्टेट गवर्नमेंट जो है अपने सजेशन दी जाए। इंटर स्टेट अगर काउंसिल के बारे में बात करेंगे तो ये आपको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर देखने को मिलेगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर, राइट। और इसके लिए एक पर्टिकुलर आर्टिकल भी है, आर्टिकल 263, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर मेंशन किया गया है। और इसमें ये बोला गया कि प्रेसिडेंट साहब को अगर ये लगता है कि एक इंटर स्टेट काउंसिल बनाने की ज़रूरत है ताकि जो डिस्प्यूट है स्टेट्स के बीच में वो रिजोल्यूशन किया जा सके, स्टेट या सेंटर के बीच में अगर डिस्प्यूट है उन सबको सॉल्यूशन करने को लेकर एक इम्पोर्टेंट यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलेंगी। यानी डिस्प्यूट को सॉल्यूशन करने में, कोऑर्डिनेशन को इम्प्रूवमेंट करने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल का एक इम्पोर्टेंट रोल है। इसके जस्ट नीचे एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ आपको नजर आएगी that tiger tourism on Nallamala hills करके मेंशन किया गया है कि नल्लामला हिल जो है इनमें टाइगर एक तरीके से टूरिज्म की तरह प्रमोट किया जाएगा और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि अमराबाद टाइगर रिजर्व जो है वहाँ पर इसको एज ए टूरिस्ट हब की तरह डेवलपमेंट किया जाएगा। आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन है, आपके लिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर जैसे नल्लामला हिल्स दी गई है, साउथ में बहुत सारी हिल्स या माउंटेन्स आप रेंज आपको देखने को मिलेगी। आपको नीचे कमेंट करना है कौन कौन सी हिल जो है उसको सीक्वेंस में लगाना, जैसे नॉर्थ से लेकर साउथ तक, राइट। इसके अलावा सेकंड क्वेश्चन अगर आप अटैच करेंगे इसी के साथ, यहाँ पर मेंशन किया गया कि अमराबाद टाइगर रिजर्व देश में इस time total number of tiger reserve कितने हैं वो आप नीचे कमेंट करेंगे, exactly total number of tiger reserve और लास्ट टाइगर रिजर्व कौन सा है, यानी जो लास्ट टाइगर रिजर्व बनाया गया था उसका नेम क्या है। और मैं आपको बता दूं, हिंट दे देता हूं कि वो तमिलनाडु के अंदर ही बनाया गया था। आप नीचे कमेंट करिए। सॉरी मैं थोड़ा सा इसमें करेक्शन कर देता हूँ, तमिलनाडु के बाद तमिलनाडु के बाद दो और स्टेट के अंदर जो है वो अनाउंसमेंट हुई है, राइट, कि टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। तो आप नीचे कमेंट करिए total number of tiger reserve कौन सा है और अभी जो प्रपोजल हुआ है कि एक और टाइगर रिजर्व बनने वाला है नया, वो कहाँ पर बनेगा और उसका नेम क्या होगा वो आप नीचे मेंशन करिए। मैं करेक्ट कर देता हूँ, पहले मैंने तमिलनाडु इसलिए बोला क्योंकि 51 नंबर था तमिलनाडु का, लेकिन अब इसमें चेंजेस जो कई और स्टेट के अंदर अनाउंसमेंट हुआ तो ये 51 प्लस ही आपको नंबर देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में।
इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल में तीन इंपॉर्टेंट एडिटोरियल जो आज आए हैं उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ए लॉस्ट कोज करके जो टाइटल दिया गया है, ये आर्टिकल डिस्कस करता है रिसेंटली महाराष्ट्र की गढ़चिरौली चिरोली जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जो नक्सलाइट है उनको एक तरीके से न्यूट्रलाइज किया गया, उनको एक तरीके से अपनी जगह पर भेजा गया फोर्सेज के द्वारा, राइट, उसको लेकर डिस्कशन है। और भारत में नक्सलाइट को लेकर भी ये टॉपिक डिस्कस करता है कि भारत में नक्सलाइट की सिचुएशन क्या है और माओइस्ट क्यों एक तरीके से जिसको बोलते हैं कि आर्म्ड फोर्सेज के थ्रू या वॉयलेंट के थ्रू जो है वो एक रूल अपना एस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं। इसके अलावा हिस्ट्री लेसन करके जो आर्टिकल दिया गया इसके जस्ट नीचे, ये चाइना के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टी के अंदर डिस्कशन हुआ उसको लेकर एक एडिटोरियल डिस्कस करता है। इसके अलावा अफगान थिएटर यानी भारत का अफगानिस्तान में क्या रोल हो सकता है इसको लेकर ये आर्टिकल डिस्कस करता है। तीनों एडिटोरियल को डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात किया गया ए लॉस्ट कॉज करके, despite severe losses the Maoist refuse to acknowledge the futility of their cause. Futility का मतलब है कि उसमें वो फिर भी पीछे नहीं हट रहे हैं कि उनको इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है, जिसको पता है कि उनका जो लक्ष्य है वो उसका कोई मतलब नहीं है, फिर भी वो उस चीज़ से पीछे नहीं हटते। रिसेंटली 26 रेबल जो है वो पुलिस ऑपरेशन के अंदर मारे गए माओइस्ट के गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और अगर आप गढ़चिरौली डिस्ट्रिक्ट की ज्योग्राफिकल लोकेशन को देखेंगे, महाराष्ट्र के ईस्टर्न साइड में, अगर आप महाराष्ट्र स्टेट को देखेंगे इसके जस्ट ईस्टर्न साइड में और काफ़ी क्लोज है ये छत्तीसगढ़ के, इसलिए यहाँ पर प्रेजेंस भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो इस डिस्ट्रिक्ट में जो पुलिस ऑपरेशन के अंदर 26 ऐसे रेबल्स हैं जिनको मारा गया, उनको उन पर क्योंकि माओइस्ट ने इस तरह के जो ग्रुप्स हैं नक्सलाइट ने कई बार सिक्योरिटी पर्सनल पर अटैक किया। Communist party of India Maoist ये रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं कि भारत में अभी भी आर्म्ड स्ट्रगल यानी वेपन्स के थ्रू ये स्ट्रगल करना चाहते हैं। और ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट और सेंसिटिव भी है गढ़चिरौली वाला, क्योंकि ये फॉरेस्टेड एरिया है और ट्राइबल डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट्स है महाराष्ट्र के अंदर, और महाराष्ट्र की पुअरेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स में से एक है, यानी महाराष्ट्र की उन डिस्ट्रिक्ट में काउंट किया जाएगा जो अभी तक भी सबसे गरीब डिस्ट्रिक्ट्स में से एक है, राइट। इसके अलावा इसी तरह के ऑपरेशन 2018 में हुए थे, क्योंकि 2019 में इन्होंने कई, कई सारे पुलिस पर्सनल पर अटैक किया था, उनकी हत्या कर दी थी और वो एक तरीके से देश के लिए या राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए शहीद हो गए थे। इसके अलावा लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की जो ये चीज़ें हैं ये डेफिनेटली देश के अलग अलग हिस्सों में देखने को मिलती है। हालांकि इनका जो प्लेस है या इनकी जो प्रेजेंस है वो धीरे धीरे कम हो रही है। अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की डेटा को देखेंगे तो उन्होंने मेंशन किया कि डिस्ट्रिक्ट जो है वो जिससे नक्सलाइट से बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है वो कम हो रही है, इनका इन्फ्लुएंस कम हो रहा है, लेकिन अभी भी ये आर्म स्ट्रगल को छोड़ना नहीं चाहते, वॉयलेंस का जो साइकिल है उसको छोड़ना नहीं चाहते। इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है? इसका इम्पैक्ट पड़ता है जो ट्राइबल पीपल वहाँ पर रहते हैं। मान लेते हैं गढ़चिरौली में जो आदिवासी समाज के जो लोग हैं या जनजातीय समाज के जो लोग हैं इनके ऊपर असर पड़ता है, इनका डेवलपमेंट नहीं होता क्योंकि एक्सेस नहीं पहुंच पाती एक तरीके सिस्टम के थ्रू, ये एक बड़ी समस्या आती है। इनके अलावा डेफिनेटली माओइस्ट की उनको पता है कि वो एक तरीके से इन, आ, उनकी इनेबिलिटीज़ है वो बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते, इसलिए कोशिश करते हैं कि वो लोगों की सपोर्ट ले, हालांकि उनको कोई सपोर्ट नहीं मिलती ग्राउंड लेवल पर। इसके अलावा आ, सरकार के जो प्रोग्राम उनको डिस्टर्बेंस करने की कोशिश करना, और ये माना जाता है कि 1920 में जो चाइना के थ्रू ये जो इन्होंने अपनी माओइस्ट प्रोग्राम है इसका डायरेक्ट रिलेशन है चाइनीज़ रेवोल्यूशन के थ्रू। हालांकि भारत में ना तो चाइना जैसी कोई कंडीशन है और ना ही भारत में चाइना की तरह कोई एक तरीके से फार्मर्स की उनको कोई सपोर्ट है, क्योंकि इस तरह की चीज़ों को सपोर्ट मिलना आज के टाइम में पॉसिबल नहीं है। और इसके अलावा ये जो गुरिल्ला स्ट्रेटजीज फॉलो करते हैं और उसका इम्पैक्ट जो है डेफिनेटली भारत के ट्राइबल पॉपुलेशन पर होता है, डेमोक्रेटिक इंस्ट्रूमेंट पर होता है। ये कोशिश करते हैं कि जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है उनको फॉलो ना करे या उनके जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस उसके अंदर शामिल ना हो, उनको सपोर्ट करे, वो चीज़ें नहीं होती। इसीलिए कई बार आपने देखा होगा ये सेंटिमेंट से खेलते हैं लोगों के, सेंटिमेंट इन द सेंस कि जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको इमोशनल करना कि नहीं सरकार आपके लिए कुछ नहीं कर रही है, यानी उनके सेंटिमेंट्स को यूज़ करना सरकार के अगेंस्ट या सिस्टम के अगेंस्ट, मशीनरी के अगेंस्ट। इसलिए कई बार आपने देखा होगा कि जो ऑपरेशन होते हैं, जैसे छत्तीसगढ़ में कई बार अटैक होते हैं नक्सलाइट के द्वारा सिक्योरिटी पर्सनल पर, उन अटैक्स में ये क्या करते हैं, गाँव में चले जाते हैं, राइट। गांव में क्या होगा, अगर मतलब 5000 लोगों का एक ट्राइबल विलेज है, वहाँ पर ऑपरेशन करना इतना आसान नहीं होता, बहुत ही सेंसिटिव एरिया हो जाता है। इस कॉन्टेक्स्ट में ये कई बार आ, लोगों के बीच में रहते हैं, तो इसका ये इनका एक बोलते हैं ना सरकार के लिए, सिस्टम के लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग ये है। और क्योंकि ये एरिया पूरा फॉरेस्टेड एरिया है और इसलिए काफ़ी चीज़ें इसके सिस्टम के या सिक्योरिटी पर्सनल के लिए चैलेंजिंग भी है। लेकिन काफ़ी हद तक जो है आप देखेंगे कि भारत में नक्सलाइट के इम्पैक्ट को धीरे धीरे ही सही लेकिन उसकी कमी हो रही है, उसमें एक तरीके से रिड्यूस हो रहा है। इसके जस्ट नीचे जो एडिटोरियल है वो है चाइना के अंदर एक इम्पॉर्टेंट वहाँ की वहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टी है उसका एक सेशन हुआ, उसके अंदर कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कशन करेगी। ये क्यों हम लोग पढ़ रहे हैं, डायरेक्टली एग्जाम में नहीं आएगा कि चाइना की पॉलिटिकल पार्टी में क्या हुआ, लेकिन वहाँ पर चाइना में इस टाइम पे हो क्या रहा है उसको लेकर हमें थोड़ा पता होना चाहिए, अवेयर रहना चाहिए। China is preparing for a major long term shift in its politics under Xi Jinping. तो यहाँ पर मेंशन किया गया कि इनकी सेंट्रल कमेटी की मीटिंग हुई, चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी, उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया कि हमने हिस्टोरिकली क्या अचीवमेंट हासिल करी अब तक। इनके अलावा 100 ईयर की हिस्ट्री में इस तरह के 3 बार ही रेजोल्यूशन जो है पास किए गए हैं। वहाँ पर 2 रेजोल्यूशन जो है माओ जेडोंग ने 1945 में और डेंग जियाओपिंग ने 1981 के अंदर पास किए थे। अब जो है शी जिनपिंग जो कि माने जाते हैं कि स्ट्रॉन्गेस्ट होल्ड रखते हैं पॉलिटिकल पार्टी पर, और लगभग 5000 वर्ड का एक कम्युनिक इशू किया गया। हालांकि इसको पब्लिक नहीं किया गया, जब पब्लिक नहीं किया गया तो इशू किसको किया गया ये भी एक बड़ा सवाल है। इसके अलावा 1981 और अब से थोड़ा सा डिफरेंस होगा। 1981 में जब एक तरीके से माओ की मिस्टेक को भी इसके अंदर मेंशन किया गया था, कल्चरल रिवोल्यूशन 1966 और 1976 के दौरान, लेकिन इस बार ये चीज़ें इसके अंदर मेंशन नहीं की गई है, राइट। इसके अलावा हिस्टोरिकल रिजोल्यूशन के अंदर अगर हम देखेंगे कि इन्होंने बताया कि अब तक जो चीज़ें हमने हासिल करी है, पॉलिटिकल पार्टी की इंटीग्रिटी को मेंटेन करना, उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना, और इसके अलावा लीडरशिप में विश्वास करना, पार्टी लीडरशिप पर विश्वास करना, और शी जिनपिंग को प्रेज करना कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया पूरी दुनिया में, एक तरीके से लीडरशिप का रोल प्ले किया, वो सारी चीज़ें इसके अंदर मेंशन की गई। इनके अलावा अगर आप इसके एंड में देखेंगे तो काफ़ी चीज़ें चेंज होती हुई नजर आई, क्योंकि शी जिनपिंग वो माने जाते हैं पर्सन चाइना की पॉलिटिकल पार्टी के अंदर कि ये स्ट्रॉन्ग होल्ड रखते हैं और बहुत ज़्यादा कोई ओपोजिशन इनका नहीं है, वन साइडेड एक तरीके से रूल जो करते हैं चाइना के अंदर। इनके अलावा आने वाले टाइम में ये देखा गया कि जो हमने एक जर्नी एक डेवलपमेंट किया, जिस वो उसको फॉलो करना, उसको कंटिन्यू करना और चाइना को लीड करना। इसलिए आप देखेंगे लगभग एक दशक हो चुका है, 2012-13 के अंदर शी जिनपिंग प्रेसिडेंट बने थे, तब से लेकर अब तक इन्होंने काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड किया है चाइना पर। और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ अगर आप देखेंगे, खासकर मैं इनकी अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, जिन जिन कंट्री से बाउंड्री शेयर करता है चाइना, इनका विरोध होगा, इन्होंने इनका डिस्प्यूट इश्यूज है। इनके अलावा चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना वो कंट्री मानी जाती है जो विस्तारवादी नीति बनाती है, विस्तारवादी इन द सेंस की China Pakistan economic corridor, one road one belt, यहाँ पर साउथ चाइना सी के अंदर ये कोशिश कर रहे हैं दुनिया भर के देशों में अपनी प्रेजेंस को इंक्रीज करे। और ये तभी पॉसिबल होता है जब आप पॉलिटिकल पार्टी पर या अपनी कंट्री पर इतनी स्ट्रॉन्ग होल्ड रखते हैं, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें पेज नंबर छः पर, पेज नंबर छः पे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है जो थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल होगा, striding back into the Afghan theatre. और ये आर्टिकल डिस्कस करता है अफगानिस्तान में क्या भारत के लिए कोई स्पेस है या अफगानिस्तान में जो भी चीज़ें हो रही है उस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया एंड अफगानिस्तान के क्या रिलेशन होने चाहिए, किस तरीके से शेप दिया जाना चाहिए, उसको लेकर ये आर्टिकल डिस्कस करता है, राइट। अभी थर्ड रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग हुआ अफगानिस्तान को लेकर नवंबर टेन को, जिसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर लेवल की मीटिंग हुई, जिसमें टोटल एट कंट्रीज के, जिसमें इंडिया, रशिया और ईरान और फाइव सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है इसके अंदर पार्टिसिपेट किए और इम्पोर्टेंट चीज़ें डिस्कशन करेगी। इसके अलावा अफ़गानिस्तान में इंडिया का क्या रोल हो सकता है, वो सारी चीज़ों को लेकर ये पूरा का पूरा टॉप डिस्कस किया गया। फाइव सेंट्रल एशियन रिपब्लिक में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान ये कंट्री आएंगी। हालांकि इसमें चाइना और पाकिस्तान को भी इनवाइट किया गया था, लेकिन पाकिस्तान ने इसलिए मना कर दिया कि हम भारत के के साथ जो स्टेज शेयर नहीं करेंगे। चाइना ने एक, एक लेम्स एक्सक्यूज़ दिया कि भाई आ, हमारी पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग चल रही है इसलिए हम लोग शामिल नहीं हो सकते, लेकिन उसी टाइम वो पाकिस्तान में एक मीटिंग हुई, वहाँ पर वो शामिल हुए। तो एक उनका कोई एक तरीके से ये सरप्राइजिंग नहीं है, ये बहुत ही ऑब्वियस था कि वो अवॉइड करें शायद। इसके अलावा सिमिलर कंसर्न की अगर हम बात करें तो इसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और secretaries of national security council ने पार्टिसिपेट किया। इसके अंदर दिल्ली डिक्लेरेशन हुआ। दिल्ली डिक्लेरेशन का मतलब है दिल्ली में एनएससी की जो मीटिंग हुई उसके बाद जो आउटकम हुआ कि क्या चीज़ें हमने डिसाइड करी उसको लेकर डिस्कशन किया गया। इनके अलावा इंटरनेशनल कम्युनिटी से जब हम सिमिलर कंसर्न को शेयर करते हैं, similar concern in the sense की सिक्योरिटी को लेकर है, टेररिज्म को लेकर है, या अफ़गानिस्तान अगर फेलियर कर जाता है तो उसका इम्पैक्ट को लेकर, रिफ्यूजी क्राइसिस को लेकर, वो सारी चीज़ों को लेकर कंसर्न है। इसके अलावा इसके अंदर ये मेंशन भी किया गया कि इंश्योर करना इस डिक्लेरेशन के अंदर कि अफ़गानिस्तान की जो मिट्टी, अफ़गानिस्तान की जो ज़मीन है वो टेररिज्म के लिए यूज़ नहीं होगी और एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के, के थ्रू का उसमें स्प्रेड नहीं होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर अफ़गानिस्तान में कोशिश करनी अफ़गानिस्तान को कि ओपियम, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान की गवर्नमेंट है उसकी इकोनॉमी का मेन सोर्स है वहाँ पर अफीम या तरीके से कह सकते हैं इलीगल ड्रग्स, राइट। उसी कॉन्टेक्स्ट में उसको कंट्रोल करना, उसको रोकना, ये इसके अंदर मेंशन किया गया। इसी डिक्लेरेशन के अंदर मेंशन किया गया कि जेंडर इश्यूज़ को लेकर एक एक्सेप्टेबल बिहेवियर होना चाहिए, माइनॉरिटी राइट को आप एक्सेप्ट करिए और आपकी गवर्नमेंट में सारे सेक्शंस को इंक्लूड कीजिए। लेकिन क्या ये ऑब्जेक्टिव जो है वास्तव में रियलिस्टिक है? जो हमने बोला दिल्ली डिक्लेरेशन में कि अफ़गानिस्तान ये करे, क्या वास्तव में अफ़गानिस्तान करने वाला है? ये एक बड़ा सवाल है। दूसरा, सॉरी, तालिबान करने वाला है। 1990 में जब तालिबान ने कंट्रोल किया था, इसमें 1996 से 2001 के बीच में, उसके बाद और अब वाली विक्ट्री में डिफरेंस है, क्योंकि इस टाइम 2021 में अफ़गानिस्तान के पूरे हिस्से पर तालिबान का कब्जा है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में क्या ये सारी चीज़ें पॉसिबल है? दूसरा, अफ़गानिस्तान को अभी अफ़गानिस्तान की जो सरकार उसको किसी कंट्री ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है, उनके पास इकोनॉमिक सोर्स है नहीं, तो क्या इलीगल ट्रेड ड्रग ट्रेडिंग रुकेगी? क्या ये कंट्री स्टेबल हो पाएगी बिना किसी इकोनॉमिक सपोर्ट के? ये कुछ सवाल है, उनको जो है वो दुनिया भर का जवाब देना है। इसके अलावा हर्डल्स क्या है, प्रॉब्लम क्या है, जिसकी अगर हम बात करते हैं इसमें इंक्लूसिव गवर्नमेंट के बारे में या सभी पॉलिटिकल फोर्सेस को क्या एक तरीके से क्या उसमें इंक्लूड मिलेगा या एथनिक माइनॉरिटीज़ को राइट मिलेंगे। ये सारे कंसर्न डेफिनेटली इंपॉर्टेंट भी है और दुनिया भर के देश यही मानते हैं कि जब तक इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं होगी, सभी ग्रुप्स का पार्टिसिपेशन नहीं होगा, वुमेंस का पार्टिसिपेशन नहीं होगा, रिकग्नाइज नहीं करेंगे। बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको लेकर डिस्कशन किया और भारत का भी ये एक ओपिनियन है। लेकिन क्या भारत अपने आप को बिल्कुल डिफरेंट रख सकता, अलग रख सकता है? पंद्रह अगस्त को जब अफ़गानिस्तान के जो प्रेसिडेंट थे अशरफ गनी, वो पूरे अपने देश को छोड़कर चले जाते हैं और अफ़गानिस्तान में जो है तालिबान एक तरीके से विक्ट्री एक्सेस करता है और पूरे कंट्री पर कंट्रोल को होल्ड करता है। लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में क्या भारत अपने आप को बिल्कुल सेपरेट कर सकता है और अगर भारत एंगेजमेंट करता है तो किस तरीके से एंगेजमेंट करेगा, ये कुछ सवाल है जिसको लेकर डेफिनेटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सामने एक कंसर्न है, जिसको आंसर करना है। इसके बाद बात करते हैं इस पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान का क्या रिलेशन है। दो इंपॉर्टेंट रिलेशन है। पहला, पाकिस्तान देखेंगे यहाँ पर एक लंबी बाउंड्री शेयर करता है अफगानिस्तान से, राइट। दूसरा, अफगानिस्तान और पाकिस्तान ये वो कंट्री जिनके सबसे क्लोज रिलेशन है, दोनों नेबरिंग भी है और इनके तालिबान के साथ पहले भी रिलेशन थे, क्योंकि माना जाता है कि तालिबान के जितने भी लीडर्स हैं उनकी बेसिक जो एजुकेशन है, जिसको प्राइमरी एजुकेशन आप बोल सकते हैं, वो इन्होंने करवाई है कि आप ऐसे हथियार चलाइए, इनका एक सिस्टम है ट्रेन करना, राइट। इनके अलावा यहाँ पर अफ़गानिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो इस टाइम मुल्ला अमीर खान मुत्तकी, ये अभी पाकिस्तान के अंदर गए, बातचीत करी, हाई लेवल का डेलीगेशन इन्होंने बातचीत करा और लेकिन भारत क्या इस पूरे सिनेरियो में एब्सेंस नज़र नहीं आता, राइट। जैसे दोहा में एक मीटिंग हुई इंडियन एम्बेसडर और तालिबान के बीच में, लेकिन उस तरह की मीटिंग फिर कंटिन्यू नहीं हुई, राइट। तो क्या भारत इसमें एक तरीके से एक्टिवली एंगेज नहीं हो पा रहा है? अब भारत के सामने क्या प्लेस है, भारत के सामने क्या ऑप्शन है इस पूरे सिनेरियो के अंदर? तो भारत को रीएस्टेब्लिशमेंट करना पड़ेगा अपनी प्रेजेंस को। इवन रशिया ये बोलता कि सभी रीजनल प्लेयर्स का अपना अपना एक इंपॉर्टेंट रोल है और डेफिनेटली हर कंट्री अपने हिसाब से चीज़ों को सेट करेगी, अपने हिसाब से रिलेशन को मेंटेन करेगी। इवन जितने भी यहाँ पर सेंट्रल एशियन कंट्री है, रशिया, ईरान है, इनके एक रिलेशन आपको देखने को मिलेंगे इस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर, ठीक है। इसके अलावा इस कंट्री में अफ़गानिस्तान के अंदर जो अभी यहाँ पर आप देखेंगे मुत्तकी जो इनके एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर है, वो ये बोल रहे हैं कि भाई ट्रेड होना चाहिए, हम चाहते हैं कि भारत अफ़गानिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करे, ट्रेड करे और वाघा बॉर्डर के थ्रू जो है भारत से अनाज भेजा जाए, क्योंकि ग्रेव ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो है। और दिल्ली डिक्लेरेशन के अंदर भी मेंशन किया गया कि अर्जेंट ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट की इनको रिक्वायरमेंट वो भेजी जाए, जिसमें डायरेक्ट सप्लाई की जाए अफगानिस्तान को थ्रू बाघा बॉर्डर, ठीक। फिफ्टी थाउजेंड टन जो है हमने वीट गेहूं भेजा है अफगानिस्तान के लोगों को, और पाकिस्तान ने इसको लेकर पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने बोला कि डेफिनेटली हम इसको कंसिडर करेंगे और इसके थ्रू भेजा जाएगा। 2002 के अंदर टोक्यो के अंदर, टोक्यो में अफगानिस्तान जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसके अंदर भी ये मेंशन किया गया था वीट जो है वो हैंड ओवर किया जा सकता है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। अगर मान लेते हैं भारत और पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे नहीं है तो उसके जो एक अल्टरनेट हो सकता है कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है एक एजेंसी, उसके थ्रू अफगानिस्तान में गेहूं भेजा जाए, सप्लाई किया जाता है कि लोगों को बचाया जा सके एक ग्रेव ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस से। इसके बाद चाइना, डेफिनेटली चाइना काफ़ी ज़्यादा एंगेज है इस पूरे सिनेरियो के अंदर और तालिबान के साथ वो मीटिंग को होल्ड कर रहा है। इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए डेफिनेटली भारत को फोकस करना पड़ेगा, री एस्टेब्लिशमेंट करना पड़ेगा, अदरवाइज़ भारत जो है वो हैवी लॉस फेस कर सकता है या भारत को जो है उस पर हैवी प्राइसेस पे करने पड़ेंगे अगर भारत इसमें एंगेज नहीं होता, इस पूरे प्रोसेस के अंदर शामिल नहीं होता। अब हैवी प्राइसेस क्या हो सकते हैं? सबसे बड़ा है सिक्योरिटी कंसर्न, राइट, कि अगर अफगानिस्तान स्टेबल हो गया, इनस्टेबल हो गया, सॉरी, फेल कर गया, ये कंट्री डिस्टर्ब होगी तो इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा जम्मू एंड कश्मीर, भारत के state, national security, illegal drugs फैलना शुरू हो जाएगा यहाँ से ईरान और ईरान से इंडियन पोर्ट्स में या इनडायरेक्टली नेपाल के थ्रू इंडिया में आएगा, राइट। तो कई सारे चीज़ें हैं जो आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। इसके बाद पेज नंबर एट पे अगर हम बात करें, पेज नंबर एट पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, दैट इज़ केसरे हिंद जो है अरुणाचल प्रदेश की स्टेट बटरफ्लाई अब होगी। इसको लेकर एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, बायोडाइवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। पहली बात ये बताया गया कि 90 से लेकर 120 mm की एक विंग स्पैन है, ये आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक। और ये ईस्टर्न हिमालयन रीजन के अंदर मिलेगी। भारत का जो ईस्टर्न हिमालयन रीजन है यहाँ पर इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। तो ये अरुणाचल प्रदेश की स्टेट कैबिनेट ने डिसीजन लिया कि वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं पेमा खांडू साहब, उन्होंने डिसीजन लिया कि एक लार्ज ब्राइटली कलर्ड केसरे हिंद जो है स्टेट की बटरफ्लाई होगी। और एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग हुई पक्के टाइगर रिजर्व के अंदर और अनयूजुअल लोकेशन के अंदर बोल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कैबिनेट ने एक अडॉप्ट किया एक रेजोल्यूशन या डिक्लेरेशन, पक्के टाइगर रिजर्व 2047 डिक्लेरेशन, जो कि अरुणाचल प्रदेश को क्लाइमेट चेंज रेजिलेंट या रिस्पॉन्सिव बनाना, एमिशन को लोअर करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को जो है वो प्रमोट करेगा। तो केसरे हिंद जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब होता है एम्परर ऑफ इंडिया, और माना जाता है कि सिक्स स्टेट के अंदर इसकी प्रेजेंस ईस्टर्न हिमालयन में देखने को मिलती है। इसका एलिवेशन की बात करेंगे तो सिक्स थाउजेंड से लेकर टेन थाउजेंड फीट की हाइट तक, अल्टीट्यूड तक ये देखने को मिलती है। ये क-, ये जो है नेपाल, भूटान, म्यांमार, लाओस, वियतनाम और सदर्न चाइना, यहाँ पर भी इसकी प्रेजेंस आपको देखने को मिलेगी। इनके अलावा अगर आप देखेंगे 1972 का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसकी शेड्यूल टू के अंदर ही आता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, और इसके अंदर जो शेड्यूल वन है वो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये शेड्यूल टू के अंदर आएगा, ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगर आप देखेंगे इसकी जो प्रेजेंस है वो पहले देखी गई थी अरुणाचल प्रदेश के ही टेली वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, इसीलिए इस पर कंटिन्यू एक तरीके से रिक्वेस्ट करेगी कि इस पर इसको स्टेट बटरफ्लाई के रूप में लॉन्च किया जाए या इसको जो है वो स्टेट बटरफ्लाई बनाया जाए, राइट। स्टेट बटरफ्लाई को लेकर UPSC ने प्रीलिम्स में एक सवाल पूछा था कि पहला स्टेट कौन सा जहां पर स्टेट बटरफ्लाई अनाउंसमेंट हुई थी, यानी किस राज्य ने सबसे पहले राज्य की जो बटरफ्लाई या राज्य की जो तितली है वो अनाउंसमेंट करी थी। वो आपको नीचे कमेंट भी करना है, वो आपको नीचे ये भी देखना है अपनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कि कौन से साल ये क्वेश्चन जो UPSC ने पूछा था स्टेट बटरफ्लाई को लेकर, ठीक। तो आप नीचे कमेंट करिए कि किस स्टेट, कौन सा ऐसा पहला स्टेट इंडिया का जहां पर स्टेट बटरफ्लाई अनाउंसमेंट हुई थी। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे अगर आप देखेंगे, divide between haves have not करके एक वर्ड मेंशन किया गया। ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साहब के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएगी और यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया कि इकोनॉमिक फ्रीडम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इकोनॉमिक फ्रीडम नहीं होगी तो फिर रियल फ्रीडम जो है उसका कोई मतलब नहीं होता, ये इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स मेंशन किए गए वो हम बात करेंगे कि इंसान तब तक फ्री कैसे हो सकता है जब उसको इकोनॉमिक फ्रीडम नहीं मिलती। इनके अलावा डिग्निटी को लेकर हर व्यक्ति की एक डिग्निटी होनी चाहिए और इंसान अगर एक तरीके से उसके पास पावर्टी के अंदर तो डेफिनेटली एक मिसफॉर्चुनेट है और रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सब की कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो एस्पिरेशन थे जिसके थ्रू स्ट्रगल्स के थ्रू भारत के जो फ्रीडम फाइटर्स थे जिन्होंने हमें आज़ादी दिलाई, उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसको हमें सेव करना है, उसको लागू करना है। और जुडिशियल इंडिपेंडेंस के बारे में भी डिस्कशन किया गया। यहाँ पर यह मेंशन किया गया कि एक महिला जो डिस्ट्रेस के अंदर है, एक बच्चे को जो नीड है, अगर उसको इलीगली डिटेन कर लिया गया तो डेफिनेटली वो कोर्ट को पहले अप्रोच करती है। इसी कॉन्टेक्स्ट में ये इंश्योर करना कि justice delivery system grass root level तक पहुँचे, हर व्यक्ति तक पहुँचो और हर व्यक्ति कोर्ट के अंदर क्यों जाता है, अगर उसको कोई परेशानी होती है तो वो चाहता है कि इमीडिएटली उसको रिलीफ मिले। लेकिन इस सिस्टम को सिंप्लीफाई करना, हर व्यक्ति की पहुंच तक रखना, ये बहुत ज़रूरी है। यानी आ, कोई एक गरीब व्यक्ति होगा वो कोर्ट में इसलिए नहीं जाता कि उसको कोई शौक होता है, इसलिए जाता है कि उसकी पीड़ा है, उसको तकलीफ़ है, उसी के सोल्यूशन के लिए जाता है। और उसका सोल्यूशन जो है वो डेफिनेटली इस तरीके से होना चाहिए कि उसके जो रिसोर्सेज है, उसके पास जो संसाधन है वो ख़त्म ना हो जाए। इसके बाद पेज नंबर टेन पे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। आईएमए ये चाहता है कि डायबिटिक्स जो पेशेंट हैं उनको जो वैक्सीनेशन उनमें भी लागू किया जाए और बूस्टर डोज भी उनको दी जाए ताकि मिलियंस इस तरह के मिलियंस ऑफ सिटीजन जो इस तरह की कंडीशन फेस कर रहे हैं वो उनको हर लेवल पर एक्सेस हो और भारत में वैक्सीनेशन का जो टारगेट है वो और ज़्यादा तेज़ी से इम्प्रूवमेंट हो। अगर हम बात भारत में बात करेंगे डायबिटिक्स के बारे में, डायबिटीज़ के बारे में, तो 77 मिलियन अडल्ट जो हैं इस टाइम भारत में डायबिटीज़ के पेशेंट हैं और ये माना जाता है कि 2045 में 134 मिलियन तक ये नंबर इंक्रीज हो सकता है according to Indian medical association, right. इसके अलावा ये माना जाता है कि अर्बन एरियाज़ के अंदर खासकर जो सिटीज़ है, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ आप बोल सकते हैं मेट्रो सिटीज़ जो है, उन एरियाज़ के अंदर डायबिटीज़ के पेशेंट इंक्रीज हुए, जिसका बड़ा रीज़न है स्ट्रेस होना, जंक फूड होना, स्मोकिंग, लीकर कंजप्शन, ये सारी चीज़ें, और इसकी वजह से बॉडी मास इंडेक्स के अंदर इंक्रीज होता है और वो इम्पेक्ट करता है ओवरऑल बॉडी की ग्रोथ को लेकर, राइट। इनके अलावा ये भी बोला गया कि डायबिटीज़ की अगर आप डेटा को देखेंगे तो ये अभी भी 57% तक ऐसे केसेस जो अनडायग्नोसिस देखने को मिलते हैं। सबसे पहले अगर मैन और वुमेन को कंपेयर करेंगे तो ये वुमेन के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन जैसे जैसे ओल्डर होता जाता है रिस्क जो है वो डिक्रीज हो जाता है, राइट। तो ये कुछ चीज़ें जो है मेंशन करी गई। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर का जो सेक्शन है उसके अंदर तीन छोटी छोटी इंपॉर्टेंट न्यूज़, जैसे यूनाइटेड स्टेट और चाइना के जो हेड ऑफ स्टेट है उनके बीच में एक इंपॉर्टेंट समिट होने वाली है, वर्चुअल समिट जिसको बोलते हैं। उससे ठीक पहले यहाँ पर चाइना और यूएस के जो फॉरेन मिनिस्टर उनके बीच में इशू हुआ ताइवान को लेकर। यूएस और चाइना के अगर आप रिलेशन को थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे तो कई सारे इश्यूज़ है ताइवान को लेकर कि ताइवान में चाइना नहीं चाहता है कोई भी कंट्री प्रेजेंस हो उसकी, इनका एक रिलेशन होना कि यूएस के कुछ रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पर गए। इसके अलावा कई और भी इश्यूज़ है जिसमें अगर आप देखेंगे वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस को लेकर है, ये चाइना चाहता है कि वीज़ा पर जो रिस्ट्रिक्शन लगाए गए वो हटाया जाए। इसके अलावा हांगकांग, जिनजियांग यानी वो रीजन जहाँ पर उइगर कम्युनिटी के जो मुस्लिम कम्युनिटी वो रहती है, जिसको लेकर चाइना पर लगातार क्रिटिसिज्म होता है कि ये इनको सप्रेस कर रहा है, इनको दबाने की कोशिश की जा रही है, इनको लेकर काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ है इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में। लेकिन इन सब के बीच में एक इम्पॉर्टेंट बायलेटरल समिट होने वाली है वर्चुअल फॉर्मेट में, क्योंकि चाइनीज़ प्रीमियर जो है, चाइनीज़ प्रेसिडेंट कोविड जब से शुरू हुआ तब से लेकर अब तक अपनी कंट्री को छोड़कर कहीं नहीं गए हैं। तो एक इम्पॉर्टेंट समिट होगी, इसका क्या आउटकम निकलेगा ये आने वाले टाइम में पता चलेगा, लेकिन डेफिनेटली कंसर्न जो है वो जारी रहेंगे। इवन यहाँ पर ये भी डिस्कशन किया गया कि इस जो तरीके से फॉरेन मिनिस्ट्री की जो डिस्कशन हुई उसके अंदर क्वाड ग्रुपिंग के थ्रू जो है भारत जो है वो यूएस अपने अलाइज और पार्टनर के साथ अपने रिलेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो वो करता रहेगा। इसके जस्ट राइट हैंड साइड एक कंट्री न्यूज़ में है और वो न्यूज़ में इसलिए है कि इक्वाडोर एक कंट्री है, American Latin Latin American country है। इसके अंदर प्रिजन्स के बीच में वॉयलेंस देखने को मिली और कई सारे प्रिजनर जो है वो उसमें मारे गए और इंजर हुए। ये कि ऐसा पहली बार नहीं है, कई इससे पहले भी ये सेम चीज़ें हो चुकी है। न्यूज़ से ज़्यादा इस कंट्री की ज्योग्राफिकल लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मैप में देखेंगे तो सेंट्रल, यहाँ पर आप देखेंगे सेंट्रल अमेरिका, या आप इसको दक्षिण अमेरिका ही बोल सकते हैं, सॉरी दक्षिण अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका नहीं, दक्षिण अमेरिका। और ये इक्व सॉरी यहाँ पर ये इक्वेटर के ठीक इक्वेटर के ऊपर ये सिचुएटेड है, आपको देखने को मिले ज्योग्राफिकल लोकेशन। तो इक्वाडोर, कोलंबिया और पेरू इन दो कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करेगा। लेटिन अमेरिकन कंट्रीज आएगी, मैं आपको करेक्ट कर दूं, सेंट्रल एशिया, ये सेंट्रल अमेरिका जो होगा ये वाली कंट्री होगी, और ये इन सबको मिलाकर होगा लेटिन। अगर आप इसको बात करेंगे तो ये होगा दक्षिणी अमेरिका या साउथ अमेरिका, ठीक। तो यहाँ पर ये कंट्री न्यूज़ में है और कोलंबिया और पेरू इन दो कंट्रीज़ के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है। लास्ट लेकिन इम्पोर्टेंट, यहाँ पर कॉप 26 का जो सेशन है वो ख़त्म हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद वहाँ के यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने कहा कि डील जो है डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। कॉप 26 क्लाइमेट समिट ग्लासगो में हुई और इसके अंदर एक वर्ड मेंशन किया गया फेज डाउन, जो कि अल्टीमेट है। आलोक शर्मा जो कि एक तरीके से इंडियन ब्रिटिशियन वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव थे, प्रेजेंट, प्रेसिडेंट थे कॉप 26 के, उन्होंने कहा कि फेज डाउन जो है ये वर्ड पहली बार यूज़ किया गया है और इसको प्रेज किया जाना चाहिए। हालांकि बहुत सारी उम्मीद थी कि और ज़्यादा इसके अंदर इम्प्रूवमेंट हो, वो सारी चीज़ें तो नहीं हो, लेकिन काफ़ी चीज़ें इसमें कॉन्फिडेंशियल एक तरीके से हैं कि आने वाले टाइम में ये चीज़ें जो इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आएगी। इनके अलावा लगभग 200 कंट्रीज़ ने इस फाइनल कम्युनिक के अंदर इम्प्रूवमेंट किया, उसके अंदर इंक्लूड किया गया। और क्लाइमेट चेंज को लेकर ये बोला गया कि एक्स्ट्रा टाइम में भी ये समिट चली। भारत और चाइना जो है डेफिनेटली बड़े एमिटर भी है, लेकिन इन्होंने इस वर्ड को जो है वो क्रिटिसाइज़ किया, खासकर भारत ने कि फेज आउट वर्ड यूज़ मत करिए। उसके बाद फेज डाउन जो है इसके अंदर इंटरवेन किया गया, उसको इंक्लूड किया गया। आने वाले टाइम में कोशिश कर रहे हैं कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को कंट्रोल कर पाएँ, और इसके लिए डेफिनेटली हर कंट्री का एक इंपॉर्टेंट रोल है, जिसमें चाइना का है या इंडिया हो या यूरोपियन यूनियन हो या यूएसए हो या दुनिया की कोई भी कंट्री हो, उन सब का एक इम्पोर्टेंट रोल है। तो क्योंकि इंडिया और चाइना दोनों काफ़ी वल्नरेबल है क्लाइमेट को लेकर, फ्लड देखने को मिलता है या मानसून की वेरिएबिलिटीज़ देखने को मिलती है, उन सब के बीच में ये एक इम्पोर्टेंट समिट हुई जिसका कुछ आउटकम देखने को मिला कि कोल डाउन, कोल के जो प्लांट्स हैं उनको फेज डाउन किया जाएगा। तो ये था आज के the Hindu newspaper का complete analysis. Thank you all, जय हिंद।